बबूल के फाइदों के बारे में जो की जलने पर बहुत ज्यादा फाइदे मन्द होता है यानि कि अगर आपको कहीं जल गया है तो इसके लिए आप बहुत ही आसान और घरेलू प्रयोग कर सकते हैं वो है बबूल की पत्यों का प्रयोग फ्रेंस बबूल का जो पेग होता है वो बहुत ही गोंकारी होता है आईरवेट में भी इसे बहुत ही गोंकारी और शदी बताया गया है फ्रेंस इसकी पत्यों ही नहीं इसके जो फल होते है यानि इसके जो बीज होते है वो उसके जो तना होता है इसकी गौंध होती है इसकी किसी ना किसी रूप में प्रेयोग की जाती है और शदी बनाने में इसका प्रेयोग किया जाता है और बहुत सारी बिमारियों को ठीक भी किया जाता है अब फ्रेंस बात करते हैं यदि आपको कहीं पर जल गया है पीसने के बाद जिस स्थान पर आपको जल गया है वहाँ पर आप इसे लगाईए लगाने से क्या होगा आपकी सबसे पहले जलन तो सांथ होगी ही उसके बाद आपके जो जलने का इस्थान है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा और आपको बहुत जादा राहत मिलेगी तो फ्रेंस इस तरीके से बहुत ही आसान खरेल प्रयोग है आपको इसकी पत्नियों को पीस करके जल्ले वाले इस्थान पर लगा लेना है उमीद करते हैं फ्रेंस की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही वैल की आइकन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए ले करा है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं और फ्रेंस अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें